आचार्य भगवान गुरु और विश्व सागर जी मुनिराज की।
जय।
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। वास्तविकता में नीति हमें सिखाती है कि हमें अपनी दौड़ की दिशा सही रखना चाहिए, हमें दौड़ की गति पर ध्यान नहीं देना चाहिए। अगर आपका जो लक्ष्य है, उस लक्ष्य की ओर आप धीरे धीरे भी बढ़ते हो तो एक दिन पहुँच जाओगे। लेकिन अगर लक्ष्य की ओर जो रास्ता जा रहा है, उससे विपरीत आप कितनी भी गति में दौड़ोगे, रास्ता नहीं मिल पाएगा। कछुए की और खरगोश की कहानी अपन सभी ने बचपन में पढ़ी थी कि कछुआ जो था वो अपने लक्ष्य पर था और बहुत धीरे धीरे था। खरगोश बहुत तेज था मगर अपने लक्ष्य पर नहीं था, तो खरगोश लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाया और कछुआ जीत गया। यही चीज़ आज के परिवेश में युवा पीढ़ी के साथ हो रही है। वो लक्ष्य बना के रखें कि मुझे एक अच्छा बड़ा आदमी बनना है, पैसे वाला व्यक्ति बनना है, अच्छा नाम करना है। लक्ष्य तो बहुत अच्छा है, लेकिन उस लक्ष्य की प्राप्ति के जो रास्ते हैं वो सही नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ डिग्री, पढ़ाई उसी पर ध्यान दे रहे हैं। बाकी जो चीज़ उसके लिए बेस है या उसका सपोर्टिव है, उस पर ध्यान कोई नहीं दे रहा, जबकि वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पहले गुरुकुल चलते थे, कोई डिग्री नहीं मिलती थी, लोग पढ़े लिखे होते थे। आज स्कूल्स है, विद्यालय नहीं बचे, वो व्यापारालय हो गए हैं, वो व्यापार का केंद्र बन गए। इस बात को आज प्रत्येक अभिभावक को, प्रत्येक बच्चे को समझने की आवश्यकता है। वो बच्चे सिर्फ डिग्री के लिए भाग रहे हैं, फ्यूचर के लिए नहीं भाग रहे। मुझे तो डिग्री लेना है, इसके बाद क्या होगा पता नहीं, देखेंगे, जॉब करेंगे। अथवा जो थोड़ा बहुत मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुन लेते हैं, वो सोचते हैं कि मैं तो अपना बिजनेस करूंगा। कर कितने पा रहे हैं, कर कितने नहीं पा रहे हैं, ये भगवान जान रहे क्या हो रहा है। और यही स्थिति अगर 10 साल 15 साल और चली तो भारत बौद्धिक स्तर से शून्य हो जाएगा, विश्व गुरु कभी नहीं बन पाएगा। इसलिए आज की नीति कह रही है कि पढ़ाई तो करें, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ जो और भी चीज़ें ग्रहण करना, इकट्ठी करना है, उनका भी ध्यान रखें। एक माँ जब भोजन बनाती है तो वो और भी चीज़ों का ध्यान रखती है कि कितने बर्तन कम निकालूं, भोजन में कितनी कितनी चीज़ें कैसी कैसी डालूं, वो माँ उन सारी चीज़ों का भी ध्यान रखती है। तो यही बात अपन को भी ध्यान रखना है। पढ़ाई करते समय बहुत सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। पहले जब पढ़ाई होती थी तो डिग्रियां नहीं दी, दी जाती थी। जब पहले पढ़ाई होती थी तब कोई डिग्री नहीं मिलती थी। आज डिग्रियां दी जा रही हैं, पढ़ाई नहीं कराई जा रही है।
टीचर्स बोल देती है बच्चों से अगर कोचिंग में नहीं आओगे तो मार्क्स नहीं देंगे, तो बच्चे को उसी कोचिंग जाना है, डबल पैसा खर्च करना है, डबल टाइम खर्च करना है। वो जितना समय धर्म ध्यान में लगाता उससे अधिक समय उसको यहाँ वहाँ आने जाने में, वही बैग स्कूल लेके जाएगा, वही बैग कोचिंग लेके जाएगा। बड़ी डिफिकल्टीज हो रही हैं। दस साल के बच्चे के ऊपर इतना बोझ है जितना बीस साल के बच्चे ने कभी नहीं पढ़ाई करी, उससे ज़्यादा बोझ दस साल के बच्चे पर है। राम ने भी पढ़ाई करी, राम तो किसी स्कूल में नहीं गए, कोई डिग्री लेकर के नहीं आए और अयोध्या के राजा बने। महावीर स्वामी ने तो कोई डिग्री नहीं ली, लेकिन आज जन जन के हृदय पे है। कृष्ण ने तो कोई डिग्री नहीं ली, कृष्ण ने भी कोई डिग्री नहीं ली, वो भी तो गुरुकुल पढ़कर ही आए थे। जितने जितने महापुरुषों के बारे में आप पढ़ सकते हो पढ़ो, डिग्री लेकर के कोई नहीं आया था, गुरुकुल से पढ़ करके सभी आए थे। आप कितने फेस में हो, आप कहाँ कैसे हो, उस पर आप स्वयं भी तो विचार करें। आज के परिवेश में सिर्फ और सिर्फ डिग्रियों के पीछे भाग रहे हैं, पढ़ाई के पीछे नहीं भाग। पहले का इलेवेंथ पास आज के एम ई से अच्छा था, और आज का बी एम ई डिग्री है, नॉलेज कुछ नहीं है। अभी कुछ दिन पुरानी घटना है, पाँच सात भाइयों की इकलौती बहन शांत हो गई। कैसे शांत हो गई? बड़ा गंभीर विषय हुआ उस दिन। जब वो ऑपरेशन थिएटर पर गई, एकदम हंड्रेड परसेंट ठीक थी, केवल स्टंट डलना था। नॉर्मल प्रक्रिया हो गई आजकल स्टंट डलने की हार्ट में। वो छोटा सा ऑपरेशन था, बारह घंटे का मेजर ऑपरेशन हो गया। डॉक्टर के हाथ पैर फूल गए और ऑपरेशन थिएटर पर एनेस्थीसिया ज़्यादा हो गया या फिर क्या हो गया, वो वहीं ख़त्म हो गई। और डॉक्टर कहता है कि थोड़ा ऑपरेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है अभी, ये वेंटिलेटर पर है, देखते हैं। दो दिन बाद डॉक्टर ने कहा कि वो तो शांत हो गई, शरीर एकदम काला पड़ गया था। अगर वो डॉक्टर वास्तविकता में पढ़ा लिखा होता तो वो मरती नहीं, वो लेडी बचती। आज के समय में केवल डिग्रीज हैं और डॉक्टर के साथ तो और वर्स्ट स्थिति है। क्यों है? क्योंकि इतना पता है कि डॉक्टर रमेश चंद जी, अब ये नहीं पता कि उन्होंने डिग्री क्या ली और कितने परसेंटेज लिए। थर्टी फाइव परसेंट वाला भी डॉक्टर है, फोर्टी फाइव वाला भी डॉक्टर, नाइन्टी नाइन वाला भी डॉक्टर है। तो अपन कुछ चेंज करते हैं अपनी लाइफ में। आप सबको यही करना चाहिए और करवाना चाहिए, बच्चों के साथ भी और स्वयं के साथ भी। सिर्फ और सिर्फ डिग्री के पीछे ना भागे, डिग्री के साथ साथ नेचर और नॉलेज के लिए भी भागे।
फिर से कहता हूँ कि पहले पढ़ाई होती थी, डिग्री नहीं मिलती थी। आज डिग्री मिल रही है, पढ़ाई नहीं हो रही। सब अपने अपने सेल्फ गट्स से जी रहे हैं। आप भी सेल्फ गट्स को डिज़ाइन करें और उनको इनोवेटिव बनाएँ। मेरा मानना है कि B com M B A M C A M B B S I I T C A और जितनी भी डिग्रियाँ होती हैं, सिर्फ़ इन डिग्रियों के चक्कर में ना पड़ें, अपना नेचर, नॉलेज और डिग्निटी, इन पर भी थोड़ा ध्यान दें। बी कॉम की डिग्री आपने ले ली, लेकिन किसी काम की नहीं हो, बेकाम हो। बी कॉम की डिग्री लेकर के भी आज बच्चा बेकाम है। क्यों काम है बेकाम? किसी काम का नहीं है। क्योंकि जब वो इंटरव्यू होता है तो वो है, बता ही नहीं पाता कि क्या चीज़ क्या होती है। वो बता ही नहीं पाता कि क्या चीज़ क्या होती है। उससे पूछते हैं कि बेटा अकाउंट्स क्या होता है? सर वो लेजर सीट्स में तो टैली सॉफ्टवेयर आता है ना सर, उसमें सब हो जाता है। आपको नॉलेज ही नहीं बची। आज के समय में नॉलेज नहीं बची और जो कुछ जय जय थोड़ा बहुत बचा था तो वो एआई ने खा लिया। और फिर जो कुछ बचा था वो चैट जीपीटी ने खा लिया। अभी एक बहुत बड़े सॉफ्टवेयर इंजीनियर से बात हुई तो उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली, बोले महाराज जी एक प्रोजेक्ट कंपनी ने हमको दिया, 500 दिन का प्रोजेक्ट था। कंपनी ने अज्यूम किया कि 500 दिन से कम इस प्रोजेक्ट के पूरे होने में नहीं लगेंगे, सॉफ्टवेयर का कुछ काम था। सारे सॉफ्टवेयर को हायर किया 500 दिन के लिए, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कारण 40 दिन में वो काम पूरा हो गया और 460 दिन उन लोगों की नौकरी के मिले नहीं, उनको छुट्टी कर दी गई, आपका काम पूरा हो गया, यू कैन गो. अब आप सोचिए कि क्या चल रहा है। सब डिग्री के पीछे भाग रहे हैं, ज्ञान किसी को नहीं है। सिर्फ डिग्री के पीछे नहीं भागना है, अपना नेचर, अपनी नॉलेज और अपनी डिग्निटी, इन चीज़ों पर, तीन तीन चीज़ों पर भी ध्यान देना है। अगर आपका नेचर अच्छा है तो आप डिग्री होल्डर नहीं भी हो तो भी लोग आपको चाहेंगे, और आपका नेचर अच्छा नहीं है तो आप कितनी डिग्री होल्डर हो, गोल्ड मेडलिस्ट हो, कोई गोल्ड मेडल थोड़ा ना खाएगा तुम्हारा। विचार करने वाली बात है। आपका नेचर कैसा है? फेल हो गए हैं तो उदास है, टॉप कर लिया तो खुश है, ये आपका नेचर नहीं है। नेचर होना चाहिए बी काम। डिग्री भले B.com की हो, नेचर होना चाहिए बी काम। बी काम समझते? बी काम, चिल्ड रहो, नेचर शांत होना चाहिए। B.com की डिग्री के पीछे भाग रहे हो और बी काम हो नहीं, तुम बी काम नहीं हो तो B.com किस काम का है? काम रहे, चिल्ड रहे, शांत रहे। आपकी शांति बहुत सारे लोगों को प्रभावित करती है। मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं, सबका यही कहना और सबका यही सोचना है कि आपके पास आके बैठो और सिर्फ शांति मिलती है, न दुख याद रहते न दर्द याद रहते न समस्या याद रहती न परेशानी याद रहती है।
जीवन में क्या उठा पटक चल रही है इसका कोई होश नहीं रहता। जब हमारे पास आते हो तब यही होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास B.com की डिग्री है, तो आप लोग भी B.com रहते हो, और जिनके पास B.com की डिग्री है बेचारे परेशान घूम रहे हैं यहाँ वहाँ, वो परेशान ही रहते हैं। सबसे पहले अपना नेचर बिल्डअप करें, पढ़ाई के साथ साथ एक वहाँ नेचर बनाएँ। फिर इसके बाद कह रहे हैं कि नॉलेज लें, चीज़ों को समझें कि ये चीज़ ऐसी क्यों है। बचपन की बात है कि एक दोस्त ने मुझसे बोला कि देख मैं तेरे को दिखाता हूँ एक जादू। तो एक डिटॉल की बोतल में वो आधा पानी आधा तेल भर के ले आया। गाँव की बात है। बोले देख पानी इसमें मिलेगा नहीं। उसने आठ दस बार घुमा के दिखाया, हिला के दिखाया, पानी मिला नहीं। मैंने कैसे किया? बोले जादू किया है। उस बच्चे के पास नॉलेज था उतना सा, तो उसने हम सारे बच्चों को प्रभावित कर दिया। बड़े होके वो चीज़ समझ में आई कि उसे तेल पानी मिलता ही नहीं है। तो उसने अपनी नॉलेज का यूज़ करके उन सबके बीच में एक अच्छा स्थान पा लिया। आप भी नॉलेज के कारण सबके बीच में एक अच्छा स्थान पा सकते हैं। एक्सपीरियंस, पढ़ाई करते समय एक्सपीरियंस लें और एक्सपीरियंस के साथ प्रेजेंस ऑफ माइंड। जितना अधिक आपका एक्सपीरियंस रहेगा, मेरा मानना है कि चीज़ें आपको आपके लिए चल के उतनी जल्दी आएंगी। नॉलेज हो, एक्सपीरियंस भी हो, प्रेजेंस ऑफ माइंड भी हो। एक मीटिंग चल रही थी, टूथपेस्ट कंपनी थी और मीटिंग चल रही थी। किसी कारण से उस कंपनी की सेल्स डाउन हो गई। बहुत बड़ी मीटिंग हुई, सबको बुलाया गया। किसी ने कहा one plus one buy one get one free, किसी ने कहा अपन इस ब्रश फ्री करते हैं, किसी ने कहा कि ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा देते हैं। बहुत सारे आइडियाज़ हुए। कंपनी ने कहा कि जो सीईओ थे बोले सब कर चुके, कुछ नहीं हो रहा। एक बच्चा जो दूसरे किसी बड़े अधिकारी के साथ फाइल लेकर के आया था, बोला सर मैं कुछ कह सकता हूँ? तो उसका बॉस कहता है शांत रहो, बड़े लोगों की मीटिंग चल रही है। सीईओ था वो समझदार था, उसको पता था कि जितने बैठे हैं डिग्री होल्डर है, नॉलेजेबल कोई नहीं है, क्योंकि उन्हें उनके पास इनोवेशन नहीं है। बोले बेटा तुम बोलो क्या बोलना चाहते हो, और तुम्हारा आइडिया लग गया अगर, तो जितनी सेल्स होगी उसका टू परसेंट तुमको मिलेगा, जितनी इनकम होगी उसका टू परसेंट प्रॉफिट कंपनी से मैं तुमको दिलाऊंगा। बोले सर अपन, मुझे शांति से सुनिएगा सर, अपन एक ब्रश फ्री देते हैं कंपनी से। सभी लोग बोले ब्रश दे चुके हैं अपन। उसने कहा पहले सुनिए, छोटे लोगों की भी सुनना चाहिए। उसने कहा अपन ब्रश देंगे और जो ब्रश के हेयर्स होते हैं वो थोड़े चौड़े थोड़े बड़े कर देंगे।
और जो ट्यूब दिया जाएगा उसका जो जहाँ से पेस्ट निकलता है उसको थोड़ा बड़ा कर देंगे तो होगा क्या कि जितना अपन ब्रश देते हैं व्यक्ति उतना लंबा पेस्ट लगा के रखता है। तो सर ज़्यादा लंबाई में भी जाएगा और चौड़ाई में भी जाएगा, सेल्स बढ़ेगी। उन्होंने कहा करके देख सकते हैं। किया उन्होंने, तीन महीने में सेल्स चौगुनी हो गई। उस बच्चे ने सिर्फ इतने आइडिया से कंपनी से 2.6 सीआर का इंसेंटिव लिया था। उसके बॉस की सैलरी 50 लाख रुपए साल की थी। उसने बॉस की सैलरी से छः सात गुना अधिक पैसा तीन महीने में कमा लिया, उसके इनोवेशन से, उसकी नॉलेज से, उसके एक्सपीरियंस से, उसके प्रेजेंस ऑफ माइंड से। बताओ, उसके पास डिग्री तो वही थी जो सबके पास थी। आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है अथवा ग्राफिक्स का ज़माना है, वीडियो एडिटिंग का ज़माना है। तो जो व्यक्ति जितनी बड़ी डिग्री लिया है उसकी डिग्री किसी काम की नहीं है। इनोवेशन कितना है, आपका एक्सपीरियंस कितना, आपकी नॉलेज कितनी है, बात वहाँ जाके रुक जाती है। बड़े बड़े डिग्री होल्डर्स को मैंने देखा है, कुछ नहीं बनता, वो दूसरे को हायर करते हैं, उनसे काम कराते हैं। एक घंटा सर आप मेरा काम कर दीजिए, वो कहते हैं मैं पाँच हज़ार रुपये घंटे लूँगा, दस हज़ार रुपये घंटे लूँगा, हाँ सर चलेगा सर। अरे मैंने कहा तीस घंटे देंगे तो भी तीन लाख हुआ, हम तो पचास लाख रुपए महीने के आदमी हैं। यही अगर स्थिति रही भारत की तो भारत के अंदर सभी लिटरेट रहेंगे, लेकिन नॉलेजेबल कोई पर्सन नहीं रह पाए। इसलिए B.Com की डिग्री के साथ B.calm भी रहें। B.calm समझ गए ना आप? चिल्ड रहें। आप जितना शांत रहेंगे उतना आपका नॉलेज भी बढ़ेगा, उतना लोग आपसे आकर्षित होंगे। नेचर तो बनाइए पहले अपना। एक व्यक्ति के पास बहुत पैसा है, बहुत बड़ी डिग्री है, वो वर्ल्ड के टॉप टेन टॉप फिफ्टीन पैसे वालों में आता है, लेकिन उसके पास नेचर ही नहीं है। उसके पास नेचर ही नहीं है। किसी से भी बात करता है बड़ा रूडली बात करता है, किसी से भी वो बात करता है तो हर किसी को नीचे दिखा करके बात करता है। तो ऐसे व्यक्ति का, ऐसे व्यक्ति की डिग्री किस काम की? वही एक व्यक्ति गरीब है लेकिन उसका नेचर इतना अच्छा है कि वो जहाँ चाहे वो बिक जाता है, जहाँ चाहे जो चाहे वो बेच लेता है। इसलिए work for your knowledge also, अपने एक्सपीरियंस और नॉलेज के लिए भी काम करें। आप जो डिग्री लेने जा रहे हैं कॉलेजेस में, स्कूल्स में, वो जो डिग्री आप ले रहे हैं वो ज़्यादा किसी काम की नहीं है। उस डिग्री में आपने जो एक्सपीरियंस लिया है वो बहुत काम की चीज़ है। चीज़ों को देख करके सीखें, चीज़ों को सुन सर, सुन करके सीखें, चीज़ों के साथ रह करके सीखें, परिस्थितियों को भांपें और हर चीज़ का एक नया आइडिया सोचें कि इस, अगर ये चीज़ ऐसी करना है तो उसके लिए क्या आइडिया है। अगर किसी के जीवन में कोई समस्या प्रेजेंट हो रही है तो सोचें कि आप वैसी स्थिति में होते तो क्या करते।
ये सारी चीज़ें आपके नॉलेज को कई गुना अधिक करेंगी। मेरा तो ये मानना है कि दुनिया में हज़ारों डिग्रियाँ हैं, लेकिन सर्वश्रेष्ठ डिग्री B.Com की नहीं, बी काम की है। जितना आप शांत रहेंगे, लोग आपसे उतना अट्रैक्ट होंगे। जितना लोग आपसे अट्रैक्ट होंगे, लोग आपको उतना ऊँचा पहुँचा करके छोड़ेंगे। अगर बात की जाए डिग्री की, तो वर्तमान में जैनों में आचार्य विद्यासागर जी, आचार्य विश्व सागर जी बड़े बड़े आचार्य हुए। इनके पास डिग्री की बात करें तो नाइन्थ टेंथ की डिग्री है। कुंद कुंद स्वामी की डिग्री का तो कुछ पता ही नहीं है। आर्यभट्ट की डिग्री के बारे में किसी को पता ही नहीं है। उस समय की स्कूलिंग्स होती थी क्या? लेकिन उसने इतने बड़े बड़े आविष्कार कर दिए। एल्बर्ट आइंस्टीन, उसके पास क्या डिग्री थी? एल्बर्ट आइंस्टीन के पास क्या डिग्री थी? उसके पास डिग्री नहीं थी, लेकिन उसके पास नॉलेज था। उस नॉलेज के दम पर आज वो विश्व का सबसे बड़ा वैज्ञानिक बन गया। आप लोग भी डिग्री के लिए ना भागें, नॉलेज के लिए भागें, अपने नेचर के लिए भागें, प्रेजेंस ऑफ माइंड के लिए भागें, अपने एक्सपीरियंस के लिए भागें। मैं यहाँ पर बैठा हूँ, मुझे अपनी इस फील्ड में रहते रहते लगभग लगभग अब सोलह साल होने वाले हैं, पंद्रह सोलह साल हो जाएंगे। तो उस पंद्रह सोलह साल में मैंने जितना नॉलेज लिया है, वो नॉलेज मेरे काम की चीज़ है। पंद्रह साल में। और जिसने सिर्फ नॉलेज नहीं लिया, सिर्फ जिसने सिर्फ पढ़ाई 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 पढ़ाई, एक्सपीरियंस नहीं लिया, सिर्फ किताबों को पढ़ा है, मैंने देखा है ऐसे लोगों को किसी ने पूछा नहीं, क्योंकि उसके पास नेचर ही नहीं है। कोई आता है कि हम आपके दर्शन करने आए हैं, हम्म, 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 अरे आप साधु अच्छी बात है, लेकिन आप पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं हो, पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं हो, प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं हो, आप पब्लिक प्रॉपर्टी हो। कल एक बच्चा टोंक से आया था, बोले मैंने तो देखा कि उसमें लिखा था आर के पुरम, तो मैं आपके पास भागा भागा मैं आपके पास भागा भागा आ गया। क्यों? बस मुझे दर्शन करना है, और दर्शन करके चला गया। आया, उसने पैर छुए, चला गया। देखो आप, उसको कुछ नहीं चाहिए था, उसको आशीर्वाद चाहिए था, वो आशीर्वाद लेकर के चला गया। वो अब पच्चीस लोगों से बोलेगा कि नहीं, मैं जिनके पास गया था वो बहुत अच्छे हैं, भले ही इतना नाम है लेकिन वो डाउन टू अर्थ है। आपका नेचर, आपका नेचर आपके लिए सब कुछ है, आपकी नॉलेज, आपका एक्सपीरियंस आपके लिए सब कुछ है, डिग्रियां सब कुछ नहीं है। तो don't run for degrees, run for knowledge, nature, experience and presence of mind. जिस दिन आपने ये अपने जीवन में मेरी बात उतार ली, तो उस दिन आप भले ही B.Com की डिग्री वाले हो, लेकिन आप बी काम रहेंगे, और जितना बी काम रहेंगे उतना लोग आपको चाहेंगे, पसंद करेंगे। आप सभी शांत रहने का, अच्छे नेचर बनाने का प्रयास करें। बी काम रहेंगे तो बहुत ऊंचाइयां पालेंगे। शेष अपन फिर कभी और आगे देखेंगे। इस प्रकार से डिग्रीज के लिए नहीं, नेचर के लिए वर्क करें। भगवान।